नमस्कार, मैं अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. आइए शुरुआत करते हैं एमपी की कुछ मुख्य खबरों से। भोपाल में नौवीं कक्षा की छात्र ने फांसी लगाई, घर से लेकर निकला था गमछा और रस्सी, खेत में मिला शव। भोपाल के रातीबड़ इलाके में बने रघुकुल कॉलेज कैंपस के पड़ोस के एक खेत में नौवीं कक्षा के एक छात्र ने फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली। आत्महत्या से पहले उसने अपने बड़े भाई से कॉल पर बात की थी, तीन करीबी दोस्तों से मुलाकात की। इसके बाद घर से रस्सी और गमछा लेकर निकला तथा खेत में जाकर आत्महत्या कर ली। परिजनों और पुलिस को घटनास्थल से कोई सुसाइड नोट नहीं मिला है। मामले में पुलिस ने मर्ग कायम कर लिया है। मृतक का मोबाइल फोन भी पुलिस ने जब्त किया है। पुलिस का कहना है कि जांच के बाद ही खुदकुशी के सही कारणों का खुलासा हो सकेगा। डेंगू के मरीज बढ़े तो स्वास्थ्य विभाग ने आंकड़े छुपाए, फॉगिंग शुरू, 28-29 नवंबर के बाद बदलेगा मौसम, गिरेगी सर्दी। इंदौर में अभी भी असरदार ठंड शुरू हो गई है। बीच बीच में सुबह और शाम हल्की ठंडक जरूर रहती है, लेकिन तापमान में कोई खास फर्क नहीं है। दो दिनों से जहां दिन का तापमान सामान्य है, वहीं रात का तापमान तीन डिग्री ज्यादा ही है। मौसम वैज्ञानिकों का अनुमान है कि अभी तापमान में मामूली उतार चढ़ाव भी रहेगा और अट्ठाईस उनतीस नवंबर के बाद उत्तरी हवा आने से ठंड बढ़ने लगेगी। दूसरी ओर पिछले साल की तुलना में डेंगू मरीजों की संख्या दोगुनी होने की खबरों के बाद स्वास्थ्य ने डेंगू बुलेटिन जारी करना ही बंद कर दिया है। गुरुवार को डेंगू मरीजों की संख्या छुपा ली गई। शादीशुदा प्रेमिका से मिलने पहुंचे छात्र को लगी गोली, घायल छात्र बोला महिला दोस्त के पति ने मारी गोली, दोस्त देखती रही। ग्वालियर में एक बारहवीं छात्र शादीशुदा प्रेमिका के घर पर संदिग्ध हालात में गोली लगने से घायल हो गया है। घटना शुक्रवार दोपहर झांसी रोड देवनगर की है। पुलिस को सूचना मिली थी कि छात्र ने प्रेमिका के घर पहुंचकर खुद को गोली मार ली, जबकि घायल छात्र ने बोला है कि उसे उसकी महिला दोस्त के पति ने गोली मारी है। वह महिला के बुलाने पर पहुंचा था, लेकिन तभी पति ने हमला कर दिया। महिला दोस्त पूरा तमाशा देखती रही। पुलिस ने घायल को ट्रामा सेंटर पहुंचाया है। पुलिस ने जांच के लिए forensic expert senior scientist Akhilesh Bhargava को भी मौके पर बुला लिया। फॉरेंसिक एक्सपर्ट की निगरानी में घायल के हैंडशॉप यानी केमिकल से हाथ धुलाना कराए गए हैं। यदि छात्र ने गोली चलाई होगी तो उसके हाथ पर लगा गन पाउडर इसमें आ जाएगा। जबलपुर में सिर पर पत्थर पटककर युवक की हत्या, बरगी के मुंगेरी नहर का मामला, युवक के नजदीक मिली शराब की बोतल। जानकारी के मुताबिक मृतक हिनौतिया बरेला निवासी है, जिसका नाम प्रेम सिंह मरावी, उम्र 50 वर्ष है, जिसके सिर में पत्थर पटककर मौत के घाट उतार दिया गया। वहीं मृतक के दाहिने हाथ में पानी की बोतल भी मिली है। साथ ही नजदीक से युवक का मोबाइल और शराब भी बरामद की गई है। हालांकि युवक की मौत कैसे और किन परिस्थिति में हुई, पुलिस अब इसकी पतासाजी में जुट गई है।
मतगणना की तैयारी कर्मचारियों को दिया गया प्रशिक्षण, रैंडमाइजेशन के बाद पता चलेगा कहां किसकी ड्यूटी। सतना और मैहर जिले के सभी सात विधानसभा क्षेत्रों की मतगणना तीन दिसंबर को प्रातः आठ बजे से शासकीय उत्कृष्ट उच्चतर माध्यमिक विद्यालय व्यंकट क्रमांक एक सतना में आरंभ होगी। मतगणना के लिए गणना पर्यवेक्षक, गणना सहायक तथा माइक्रो प्रेक्षकों को जिला पंचायत सभागार में दो पालियों में ट्रेनिंग दी गई। एमपी के बारह कलेक्टर और एसपी की आयोग से शिकायत, तीन कलेक्टर और एक एसपी पर भाजपा कांग्रेस दोनों ने लगाए आरोप। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव की काउंटिंग के बाद सरकार किसी भी पार्टी की बने, आठ कलेक्टर और चार एसपी के खिलाफ एक्शन हो सकता है। इनकी शिकायत चुनाव आयोग से की गई है। कांग्रेस ने तो ऐसे अफसरों की लिस्ट भी बना ली है। भाजपा ने चुनाव के दौरान अपेक्षित सहयोग न करने का आरोप लगाते हुए चार कलेक्टरों को हटाने की मांग की थी। वहीं कांग्रेस नेताओं ने आठ कलेक्टरों पर भाजपा का एजेंट होने और चुनाव प्रभावित करने का आरोप लगाया था। इनमें नरसिंहपुर, छतरपुर और भिंड कलेक्टर ऐसे हैं जिनकी शिकायत भाजपा ने भी की है। इंदौर स्कूल में मारपीट करने वाले नाबालिग सहित तीन गिरफ्तार। सेंट पॉल स्कूल में नौवीं और ग्यारहवीं क्लास के स्टूडेंट में हुआ था विवाद। इंदौर के Saint Paul higher secondary school में नौवीं क्लास के स्टूडेंट के साथ ग्यारहवीं क्लास के स्टूडेंट ने मारपीट कर दी थी। मारपीट में आरोपी छात्र के कुछ बाहरी साथी भी शामिल थे। घटना में नौवीं कक्षा में पढ़ने वाले छात्र की एक आंख पर गहरी चोट लगी है। चौंकाने वाली बात यह है कि जिस छात्र के साथ मारपीट हुई है उसका किसी के साथ वाद विवाद नहीं था। परिजनों ने स्कूल प्रबंधन पर लापरवाही का आरोप लगाया है। उनतालीस सीटों के मतदाताओं के हाथ में सत्ता की चाबी। पूर्वी राजस्थान में ईआरसीपी से बड़ा मुद्दा प्रत्याशियों के छवि जातिगत समीकरण। ईआरसीपी पूर्वी राजस्थान की लाइफलाइन है, लेकिन फिलहाल चुनाव से ठीक पहले जनता की जुबान पर इसकी बजाय पिछले चुनाव में जीते विधायकों के काम और व्यवहार कैसा रहा, ध्रुवीकरण और जातीय समीकरण में कौन कितना खरा उतरा है। आमजन से अगर यह सवाल किया कि कौन जीत रहा है तो वह सीधे एक नाम बोल रहा है। क्यों? इसके जवाब में हर मतदाता का अपना गणित है। कहता है कि इस सीट पर इतने हजार गुर्जर, मीणा, एससी, ओबीसी और ब्राह्मण वैश्य वोट है। इनमें से इतने वोट उसके प्रत्याशी को मिलना तय है। नेक्स्ट। व्हीलचेयर पर कौन था जिसे देख भावुक हो गए प्रधानमंत्री? 60 साल आरएसएस पार्टी को दिए बुजुर्ग कार्यकर्ता की पूरी कहानी। राजस्थान में मोदी की आखिरी चुनावी सभा। राजसमंद के देवगढ़ की धरती पर सजा मंच। मोदी के पास बैठे विधायक हरि सिंह रावत ने भीड़ की तरफ इशारा किया। वयोवृद्ध बुजुर्ग जो मंच से ठीक सामने व्हीलचेयर पर थे, उन्हें मंच से ही प्रधानमंत्री ने प्रणाम किया। इसके बाद मोदी ने जब सभा को संबोधित किया तो हाव भाव कुछ अलग थे। बार बार नजर भीड़ में उस व्हीलचेयर की तरफ जा रही थी। अमूमन एक दिन में होने वाली सभाओं में प्रधानमंत्री के भाषण के मुद्दे, शैली और भाव एक जैसा रहता है, लेकिन गुरुवार को सभा में शब्द लड़खड़ाए, बात कार्यकर्ता की होने लगी।
पुष्कर विधायक से चार दशमलव पाँच करोड़ लौटाने की गुहार, कपड़ा व्यापारी ने टिकट के बदले रुपए लेने के आरोप लगाए, ऑडियो आया सामने। अजमेर जिले की पुष्कर विधानसभा सीट से भाजपा प्रत्याशी सुरेश रावत और भाजपा किसान मोर्चा जयपुर देहात के पूर्व जिला अध्यक्ष व कपड़ा व्यापारी मोहनलाल के रुपए के लेन देन का मामला एक बार फिर तूल पकड़ रहा है। विधायक रावत और व्यापारी मोहनलाल की बातचीत का एक ऑडियो गुरुवार को सामने आया है। ऑडियो में मोहनलाल विधायक सुरेश रावत से चार दशमलव पाँच करोड़ रुपए लौटाने की गुहार कर रहे हैं। मामला 2019 के लोकसभा चुनाव का बताया जा रहा है। व्यापारी ने सांसद का टिकट दिलवाने के लिए तत्कालीन राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह के नाम पर रुपए लेने के आरोप लगाए हैं। हालांकि हम इस ऑडियो की पुष्टि नहीं करते हैं। मोहनलाल वर्तमान में श्रीरामपुरा ग्राम सेवा सहकारी समिति के अध्यक्ष हैं। वे दूदू पंचायत समिति के सदस्य भी रह चुके हैं। अब तक के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं कुछ ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.